संगम नगरी इलाहाबाद में दीपावली का त्यौहार बड़े ही धूमधाम के साथ मनाया गया। इस अवसर पर संगम तट के किनारे बसे विदेशी श्रद्धालुओं ने इको फ्रेंडली दिवाली मनाई। विदेशी श्रद्धालुओं ने भारतीय परंपरा अनुसार रंग बिरंगी रंगोली बनाई और दीपावली पर दिए जलाकर एक दूसरे को बधाईयां भी दी। वहीं विदेशी श्रद्धालुओं ने प्रदूषण को देखते हुए पटाखों की बजाय गुब्बारे फोड़े।
We came from America and we came to Kriya Yoga Ashram to celebrate the real Diwali. I observed in the ritual celebration of Diwali that it's come to me that we Videshi log living here or visiting here are more Indian than other Indians because other Indians practice ritual only for Diwali. Uh, in Kriya Yoga, we want to live like Ram lived before. So to remember this, just symbolically we write the lamp, light the lamp, which is the lights from inside. We pop the balloon, which is to give sound and feeling of how we should meditate deeper. Uh, we do these eco-friendly things because minimum when you practice Kriya Yoga, when you want to live like Ram, you love everyone. So you have this much common sense, you should be eco-friendly also.
You are not.
हमारे यहाँ अंदर दीपक जला करके अंदर में संगीत सुनते हैं। इसके बावजूद प्रतीक रूप में बच्चों के लिए ये लोग पटाखा दगाएंगे, उसमें कोई भी ये पॉल्यूशन नहीं होगा। आवाज़ हम सुनेंगे बिना पॉल्यूशन के। तो एक नई परंपरा हमारे ये लोगों ने शुरू किया, जो विदेशी नहीं है, ये अपने को अपने भारत देश का ही मानते हैं, क्योंकि यहाँ का नारा वसुधैव कुटुम्बकम। और ये जो रंगोली बनी है, चूँकि क्रिया ध्यान करने पर सात युगों के अंदर में दर्शन होता है, तो इसमें नीला वाला सतयुग है, लाल वाला त्रेता है और ग्रीन वाला द्वापर है और लाल वाला कलिकाल है। तो इसमें चारों युग को अपने अंदर दिखाया गया है। ये रंगोली में दिखाते हैं। बीच में सिर और रीढ़ है, जहाँ पर दीपक जलाते हैं, जो बाइबल में सात चर्च कहा गया है। ये जगह एक एक चर्च के रूप में है। इसके अंदर दीपक जब जलता है तो वही ज्ञान का दीप हो जाता है।
आपको बता दें कि इलाहाबाद के क्रिया योग आश्रम में उन्नीस सौ बानवे से योग की शिक्षा लेने के लिए सैकड़ों की तादाद में हर साल विदेशी भारत आते हैं। फिलहाल विदेशी श्रद्धालुओं की इस दिवाली के जरिए लोगों में एक इको फ्रेंडली दिवाली का अच्छा पैगाम जरूर पहुंचेगा। इलाहाबाद से सैयद रजा, Punjab Kesari टीवी।